1988 ये वो साल था जब जब जवाहरलाल नहरू के चीन दौरे के 34 साल बाद भारत के ततकालीन प्रधान मंत्री राजीव गांदी ने चीन का दौरा किया कहा जाता है कि इस दौरे ने भारत चीन के बीच आइस ब्रेकर का काम किया और कई साल बाद दोनों देशों के बीच संबंद बहतर होने लगे इस दोरे में भारत और चीन के नेताओं ने दोनों देशों के बीच शांती बनाए रखने का वादा किया 1988 एक और बड़ी चीज के लिए जाना जाता है क्योंकि 1988 में ही संसद ने 62 संविधान संशोधन के जरिये वोटिंग करने की उम्र 21 साल से घटा कर 18 साल कर दी थी इससे संबंदी बिल को 20 दिसंबर 1988 को मंजूरी दी गई थी इसके अलावा 1988 में चेस में भारत ने नया कीर्तिमान रचा विश्वनातन आनंद जो शत्रंज के विश्व चैंपियन है वो इसी साल भारत से चेस के पहले ग्रांड मास्टर बने थे